हम बनाएंगे राइस केक नाइक्स का टाइम हो गया राइस केक मैंने तुम दोनों के लिए खास तौर पर राइस केक बनाए है तुम्हें पसंद है राइस केक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया माप अरे नोबिता क्या हुआ गाता क्यों नहीं यह मेरा है नहीं है मेरा है मैंने कहा ना मेरा है डोरेमान हुआ है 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 तुम्हें प्लेट क्यों लगाई कि यह मेरा राइस केक है मुझे बताओ तुम दोरे में से गलती किसकी है नोरेमान ने मेरे राइस केक ले लिया माम यह आक्री बचा था और इससे मैंने पहले देखा था पर नोबिता ने चीन लिया है बस अब लड़ाय कात्म करो तुम्हारी वज़े से मॉम मेरा राइस केक खा गई यह सब तुम्हारी वज़े से ही हुआ है अगर माम हमें तीन की जगे चार राइस केक देती तो हम दोनों को इस तरह लड़ना नहीं पड़ता आइडिया राइस केक मेकिंग मशीन डोरेमोन तुम शकले से लगते तो नहीं लेकिन तुम बहुत जीनियस अब बहुत ही समझदार हो अरे मेरी इतनी तारिफ भी मत करो इसे अन करता हूँ अरे राइस केक के इंग्रीडियन्स तो डाले ही नहीं मॉम क्या आप हमें फ्लीज थोड़े राइस दे दे멍गे खाने की चीज के साथ खेलना नहीं चाहिए हम खेलेंगे नहीं बस उस से राइस केक्स बनाएंगे राइस केक्स बनाना तुम जैसे बच्चों का कहल नहीं है समझगार हम बना लेंगे आप बस दे दीजिए ना पर वो तो बहुत ही कम है ठीके मत दीजिए राइस के बिना हम राइस के कैसे बनाएंगे राइस केक बनाने के लिए हमें ही कहीं से राइस लाने होंगे पर एक बात बताओ ये सब हम करेंगे कैसे डोरे मौन चिंता मत करो Home Farming Set इसकी मदद से हम राइस होगाएंगे इसकी मदद से हम बनाएंगे एक सूरज और इस ट्यूप से बनाएंगे बादल मैं बनाओ ये लो स्केर क्रो और इससे हम बनाएंगे खेट लगता है यहाँ पर बारिश होने वाली है इतने जादा मतर क्यों बना दी है अगर हमने चल्दी इने कम नहीं किया तो गड़ बढ़ हो जाएगी ये लो चल्दी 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 चल्दो अब शुरू करें बैठे बैठे देख क्या रहे हो मदद क्यों नहीं कर रहे हैं मैं ठीक तो कर रहा हूं ना डोरेमाद अरे तुमने उसे ठीक तरह से नहीं लगाया उसे सीधा लगाना चाहिए नोबता अब ठीक है मेरी कमर में तर्द हो रहा है बहुत तेसर्द हो रहा है इतना तो काम भी नहीं किया मिनियेचर साउटों में मिनियेचर साउटों में ये क्या है ये ऐसे ऐसे डांस क्यों कर रहे है मेरा दर्द ठीक हो गया काम हो गया मैंने सारा काम कर दिया हमने सारे पौधे लगा दिये है दो घंटे में राइस तयार हो जाएंगे सिर्द दो घंटे में हां तुम देखते जाओ तुम्हें ऐसा नहीं लगता गर्मी ज्यादा हो गई है अगर थोड़ी सी बारिश हो जाए तो सब ठीक हो जाएगा हां पारिश यह तो पहुत कम है अरे पारिश रू क्यों गई यह बात तो मैं भी नहीं जानता नोबिता हमारा सेथ तो सुप गया अब क्या करेंगे जल्दी सफारी लओ जल्दी करो पारी लओ जल्दी करो यहां पर क्या हो रहा है पारी का है यह तो मेरी मुसीबते बस बढ़ाते ही रहते हैं इनको क्या करूं मैं अब क्या होगा इनने सूरज की रॉष्णी मिलनी चाहिए वरना अच्छा नहीं होगा बारिश को बंद कर दो सूरज आ गया नूपता जड़े यहां कर देखो अरे वाँ हमारी फसर दो उने लगी यह देखने में कितना अच्छा लग रहा है न सब बिल्कुर ठीक है अरे मुझे मौसम के बारे में जान लेना चाहिए मौसम के बारे में क्योंकि तूफान आ सकता है जो इनके लिए ठीक नहीं नूपता तूफान यहां से शुरू होकर तुम्हारे खेत की तरफ बढ़ रहा है इसलिए साफधान रहना क्या तूफान के साथ साथ आज यहां बहुत तेज बारश भी होने वाली है तो अगर तूफान चला गया शुक्र है हमारे खेत को कुछ नहीं हुआ कम मरेंगे चावल मैं ठाक गया हमें कितनी मेनद करनी पड़ रही है अरे वा यह चावल उख गए है डोरे मौ देखो तुमने बिल्कुल सही कहा हमारे राइस अब कयार है बिल्कुल अरे वा यह चावल उख गए है डोरे मौ देखो चलो अब हम इस राइस से राइस केक बनेंगे राइस को इस मशीन में डालेंगे यह मशीन चिपचिपे चावलों को सुखाएगी और फिर उन्हें पॉलिश करतेगी तो ठीक है लेकिन राइस केक का बनेगे जब चावल तयार हो जाएगा उसके बाद यह हमारे लिए राइस केक बनाएगी ये, राइस केक बन गग है चलो खाते है आओ किस्टी लग रहा है मैंध का पल मीठा ही होता है एक बात बताओ, हम इससे कितने राइस केक्स बना सकते हैं ? इसमें लिखा है 217 राइस केक्स बन सकते हैं यह तो बहुत सारे हैं, इसका मतलब अगर हमें शेयर करना हो तो हमे मिलेंगे 218 को हम दो हिस्सों में बाटे तो 149 तुम्हारे और 131 मेरे नहीं, तुम्हें 139 और मुझे 130 नहीं, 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 नहीं